हेलो भाइयों, मैं हूं Tushar Gautam और भाई आज हमारे पास the big daddy of SUVs Mahindra Scorpio N. इस वीडियो में हम बात करेंगे भाई हमें क्या कुछ ही ऑफ़र करती है और फ्रंट लुक से आप बात करोगे तो भाई काफ़ी ह्यूज लगती है। अभी साइड में दिखाता हूँ मैं, ये X U V seven double O खड़ी है और यहाँ पर है Mahindra Scorpio N. तो इसमें आप देख सकते हो भाई काफ़ी डिफरेंस आपको मिलता है, काफ़ी ब्रॉड आपको मिलती है, साथ के साथ इसकी जो हाइट है वो भी आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा मिलती है, जो कि फॉर्चूनर के टक्कर देती है भाई। इतनी ज़्यादा अच्छी रोड प्रेजेंस है इसकी। और अभी मैं हूँ महिंद्रा के शोरूम में, जीन महिंद्रा में। तो इन केस अगर आपको महिंद्रा का कोई भी प्रोडक्ट बुक करना है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं और इनकी जो डिटेल्स है मैं डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूँगा। सो बात कर लेते हैं भाई ये कार जो है हमें क्या क्या ऑफ़र करती है, क्यों भाई इसे एक बिग डैडी ऑफ एसयूवीज़ का नाम दिया गया है। फीचर्स की बात करेंगे और ओवरऑल डायमेंशन की अगर आप बात करोगे तो वो मैं बता चुका हूँ काफ़ी ह्यूज आपको मिलती है। फ्रंट की साइड अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर आपको ग्रिल मिलती है, ऐसे जो टाइगर इंस्पायर्ड जो ग्रिल है वो आपको मिलती है। और यहाँ पर महिंद्रा का लोगो मिलता है। नीचे की साइड आपको इसके अंदर कैमरा दिया गया है। इसकी हेडलाइट्स की बात करोगे तो आपको इसके अंदर एलईडी सेटअप दिया गया है। यहाँ पर प्रोजेक्टर मिलता है, लेकिन यहाँ पर रिफ्लेक्टर बेस्ड आपको मिलेगी। और नीचे की साइड भी आपको यहाँ पर जो है प्रोजेक्टर बेस्ड ही इसके अंदर फॉग लैम्प मिलेगा। और यहाँ पर ऐसे कुछ आपको इसके अंदर डीआरएल्स दी गई हैं। और एक आपको यहाँ पर सेंसर मिलेगा पार्किंग का, और एक इस साइड दिया गया है। दो मिलते हैं टोटल आपको फ्रंट साइड में। नीचे की साइड आपको सिल्वर टच इसके अंदर मिलेगा और यहाँ पर नंबर नंबर प्लेट की आपको स्पेस मिल जाता है। तो ओवरऑल फ्रंट लुक से काफ़ी एग्रेसिव और काफ़ी माचो लुक इसकी निकल के आती है स्कॉर्पियो एन की। और अब चलते हैं भाई इसके साइड लुक की साइड, और ऐसा कुछ आपको इसका लुक मिलता है जो कि भाई काफ़ी लंबी आपको ये मिलती है। सेवन सीटर है ऑफ कोर्स। और इसके टायर्स की बात करते हैं तो ऐसे कुछ आपको इसके टायर्स मिलेंगे। और अगर सेक्शन की बात करते हैं तो 245, 65 आर 17, 17 इंचज़ के आपको ये मिलेंगे। और अगर इस वेरिएंट की अगर मैं बात करता हूँ तो ये Z8 लग्जरी है, मैनुअल के अंदर फोर बाई टू। और इसके अंदर आपको सिर्फ 17 इंचज़ के मिलेंगे। जो फोर बाई फोर होगा उसके अंदर आपको 18 इंचज़ के अलॉय व्हील्स दिए जाएंगे। तो ये है भाई टायर्स की कहानी। इसका ओआरवीएम है, आपको कुछ ऐसा मिलता है। यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं और मैट्रिक्स वाले मिलते हैं। एक बार मैं ऑन करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ से ऑन कर लेते हैं।
और यहाँ पर देखोगे तो मैट्रिक्स वाले आपको मिलेंगे। इस साइड आपको ये नॉर्मल ही दिए गए हैं। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो भाई 187 mm की आपको मिलती है, जो कि डिसेंट इनफ है। अगर आप ऑफ रोडिंग बेस को लेके जाते हैं तो कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात इसके अंदर नहीं होगी। और यहाँ पर आपको चढ़ने के लिए ये स्टैंड मिल जाता है, जो कि भाई काफ़ी अच्छा हैवी क्वालिटी का आपको दिया गया है। डोर हैंडल्स की बात करोगे तो आपको कुछ ऐसा मिलता है, क्रोम का यूज़ यहाँ पर किया गया है साथ के साथ रिक्वेस्ट सेंसर के साथ। और यहाँ पर आपको क्रोम की लाइनिंग पीछे तक मिल जाएगी, यहाँ ऊपर तक ऐसे होके जाती है, जो कि अल्टीमेट लगती है भाई देखने में। ऊपर की साइड आपको यहाँ पर रूफ रेल्स मिल जाती हैं सिल्वर कलर के अंदर, जो कि इसको और ज़्यादा एसयूवी लुक देती हैं। और भाई स्कॉर्पियो है, नाम ही ऐसा दमदार है इसका तो। इसकी अगर हम पीछे की साइड की बात करते हैं तो भाई ये थोड़ा कंट्रोवर्सी से भरा रहता है, क्योंकि किसी को अच्छी लगती है किसी को नहीं लगती है। क्योंकि कोई कहता है भाई वैगनार जैसी लुक आ रही है, कोई कहता है वोल्वो इंस्पायर्ड है, तो मिक्स्ड रिएक्शन रहते हैं लोगों के इसके अंदर। लेकिन पर्सनली अगर मैं बताऊं तो देखने में ठीक लगती है। अब जैसे सड़कों पर चलेगी ना तो एक आई कैची जो चीज़ होती है, भी स्कॉर्पियो जा रही है तो आंखों को वो फेवरेबल लगने लगेगी टाइम के साथ थोड़ा सा। यहाँ पर देखोगे वही मैट्रिक्स आपको इंडिकेटर मिलते हैं और एलईडी आपको पूरी ये टेल यूनिट मिलती है। टेल गेट की बात करें तो भाई ऐसे ही ये ओपन होता है और हाइड्रोलिक्स के साथ ये दिया गया है। यहाँ पर जो है सेवन सीटर ऑप्शन है, ऐसे कुछ आप इसको अगर ऊपर कर दोगे तो ऐसा कुछ आपको स्पेस मिलता है, जो कि बैग रखने के लिए तो भाई कम स्पेस है, क्योंकि सेवन सीटर होने के बाद तो कम स्पेस आपको मिलेगा। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको ये कर्व में मिलता है, तो अगर आप बैग वगैरह रखते हो तो उसमें आपको थोड़ा हेल्प मिल जाएगा। अब कर देते हैं भाई इसको बंद। ऊपर की साइड आपको ये स्पॉइलर मिलता है और shark fin antenna, rear wiper defogger के साथ, और महिंद्रा का लोगो मिलता है। और ये बॉडी के एम्बेडेड मिलता है, जो कि आपको ये नहीं लगता कि बाद में कुछ ऐसी कटिंग वगैरह की गई है, बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग के साथ आपको ये मिलता है। और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो चार आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं इसके अंदर और सिल्वर फिनिश के साथ।
इस साइड आपको फ्यूल लीड मिलती है और अभी गाड़ी अनलॉक है तो आप इसको ऐसे ओपन कर सकते हो। यहाँ पर डीजल इसके अंदर फिल होता है तो यहाँ पर आप मार्किंग देख सकते हो और ऐसे बंद कर देते हैं इसके अंदर। और एड्रीनॉक्स इसके अंदर मिलता है जो कि कनेक्टिंग कार टेक्नोलॉजी है और आप अपने फ़ोन से भी इसको स्टार्ट वगैरह कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो ये है भाई ओवरऑल स्कॉर्पियो का लुक, आप देख सकते हो। अब चलते हैं भाई स्कॉर्पियो एन के इंटीरियर में और ऐसे खोलते हैं तो ऐसा कुछ आपको इसका इंटीरियर मिलता है। डुअल टोन कलर के अंदर मिलता है, कॉफ़ी और ब्लैक कलर के अंदर, जो कि भाई काफ़ी प्रीमियम मिलता है। इसके डोर ट्रिम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको विंडोज़ के कंट्रोल मिल जाते हैं और यहाँ पर आप देखोगे तो एडजस्टेबल आपको ओ मिल जाते हैं और ऑटो फोल्डेबल के साथ मिलते हैं, अगर आप देख सकते हो। अब ये गाड़ी को एक बार हम ऑन कर लेते हैं एक बार, और आप देख सकते हो। और यहाँ पर विंडोज़ के कंट्रोल साथ ही साथ पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है। यहाँ पर आपको लेदर का ट्रीटमेंट दिया गया है, लेकिन ये जो है वो आपको हार्ड प्लास्टिक मिलता है सिल्वर फिनिश के साथ जो डोर हैंडल्स है। और यहाँ पर ग्रैब करने के लिए आपको काफ़ी अच्छा स्पेस दिया गया है। नीचे की साइड आप बात करोगे तो बोतल होल्डर्स मिल जाते हैं रखने के लिए और यहाँ पर स्पीकर की प्लेसमेंट दी गई है। इसके अंदर भाई ट्वेल्व स्पीकर स्पीकर सिस्टम आता है सोनी का, वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर बैजिंग। तो भाई काफ़ी अल्टीमेट इसकी साउंड है, मैं सुनाऊंगा आपको। आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर आईडी डिस्प्ले हो रही है तो आप वहाँ पर जाकर इसके स्पीकर्स के साउंड को सुन सकते हैं। इसके सीट्स की बात करें तो आपको यहाँ पर जो है इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स मिलती हैं, जिसे कि आप ऐसे हाइट भी एडजस्ट कर सकते हो और मल्टीपल वे से आप अपने अनुसार जो है इसे एडजस्ट कर पाओगे। और अब चलते हैं भाई इस गाड़ी के अंदर और यहाँ पर ऐसे पैर रख कर इसके अंदर चढ़ जाते हैं और अब आ जाते हैं भाई अंदर इसके और डोर को कर लेते हैं बंद। और ये जो धड़ साउंड है ना भाई, ये इसकी बिल्ड क्वालिटी को दर्शाती है। और महिंद्रा ने क्लेम किया भाई फाइव स्टार रेटिंग के साथ इसको दिलाएंगे, और क्योंकि भाई क्वालिटी ऐसी दिया महिंद्रा ने ज़बरदस्त वाली। इसके मीटर की अगर हम बात करते हैं तो ऐसा कुछ आपको ये मिलता है। एक बार इसको ऑफ करके इसके एनिमेशन मैं आपको दिखाता हूँ। ये हो गया ऑफ और ऐसा कुछ आपको इसका मीटर मिलता है। फीचर्स की बात करें तो आप उन्हें यहाँ पर स्टीयरिंग पे जो कंट्रोल्स दे रखे हैं उनसे आप टॉगल कर सकते हो। यहाँ पर देखोगे तो ड्राइव इन्फो, अलर्ट, सेटिंग्स, अगर आप सेटिंग्स में जाओगे तो आपको यहाँ पर एयर बैग्स के रिगार्डिंग कंट्रोल मिल जाएंगे, TPMS, sounds, clock alert, factory reset. So काफ़ी सारे फीचर्स के अंदर आपको मिल जाते हैं, यूजेबल फीचर्स। और इसके स्टेयरिंग की बात करते हैं भाई, वही स्टेयरिंग जो X U V seven double O में है वही आपको इसके अंदर मिलता है। इस साइड बात करोगे तो आपको वॉल्यूम के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, फ़ोन के, फ़ोन कॉल के मिल जाते हैं। और इस साइड आपको इसके अंदर क्रूज़ दिया गया है, लेकिन इसके अंदर अडेप्टिव क्रूज़ नहीं है, नॉर्मल क्रूज़ है जो आपको हाईवे पर, अ, काफ़ी हेल्प करता है। यहाँ पर देखोगे तो आपको इसके अंदर ऑटोमेटिक हेडलैम्प मिल जाते हैं। इस साइड वाइपर्स के कंट्रोल हैं जो कि ऑटोमेटिक ही आपको मिलते हैं इसके अंदर भी। जेड एट लग्जरी वाला वेरिएंट है भाई, तो काफ़ी अच्छे फीचर्स इसके अंदर मिल जाते हैं, मैनुअल के अंदर है ये। और ये हो गया भाई आपका स्टीयरिंग की बात। अब कर लेते हैं भाई सेंटर कंसोल की। ऊपर की साइड अगर आप देखोगे तो आपको इसके अंदर मैनुअल ही मिलता है भाई। ये, ये अगर ऑटोमेटिक होता तो काफ़ी अच्छा रहता। नीचे की साइड आप बात करोगे तो आपको इसके अंदर एट, अ, इंच की आपको स्क्रीन मिल जाती है, जो कि वही इसके अंदर इंटरफेस है जो कि X U V seven double O के अंदर आपको मिलता है। और इसके अंदर नेविगेशन एप्लीकेशंस वगैरह वही हैं जो जोमेटो वगैरह। इसके अंदर Android Auto, Apple CarPlay सब कुछ आपको मिलता है, अ, जो कि काफ़ी एक अच्छी बात है। नेविगेशन आप देख सकते हो कि अभी हम हैं Lekhraj auto palaza पे, महिंद्रा के शोरूम पे। तो और जो फ्लूइडिटी है वो काफ़ी अच्छी है, डिसेंट आपको मिल जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी इसके अंदर। नीचे की साइड आपको शॉर्टकट मिलते हैं होम के, कॉल के, म्यूज़िक के, और नोब्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है जो कि डिसेंट इनफ है। बाकी ये कार जो है लग्जरी के लिए बनी भी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ ऑफ रोडिंग के पर्पज़ से और रफ़ यूसेज के पर्पज़ से ज़्यादातर लोग इसको लेते हैं। और लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, ऐसे नहीं बिल्कुल ही घटिया क्वालिटी यूज़ कर रखी हो, काफ़ी अच्छी दे रखी है। यहाँ पर ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, हिल होल्ड मिल जाता है, और इसके अंदर ड्राइव मोड्स आपको मिल जाते हैं, जिप जैप जूम। और क्योंकि डीजल वेरिएंट है तो इसके अंदर आपको ये मिलते हैं। और यहाँ पर कैमरा के ऑप्शन आपको मिल जाता है, आप देख सकते हो। ये भी फ्रंट कैमरा ऑन हो गया है, लेकिन कैमरा की क्वालिटी आपको डिसेंट सी मिलती है, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आप इस, इसको एक्स, इससे एक्सपेक्ट ना करें कि मिलेगी। नीचे की साइड अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर वायरलेस चार्जर दिया गया है, और यहाँ पर दो आपको पोर्ट मिल जाते हैं, एक चार्जिंग के लिए और दूसरा एक कनेक्ट करने के लिए।
और यहाँ से अगर आप इसको ऐसे निकाल भी सकते हो पैड, अगर आपके फ़ोन का साइज़ जो है वो काफ़ी बड़ा हो। ये है मैं मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ है ये वेरिएंट, और इसके छः गियर इसके अंदर आप, आपको मिलते हैं। यहाँ पर दो कप होल्डर्स मिलते हैं, हैंड ब्रेक इसके अंदर मैनुअल दिया गया है, इलेक्ट्रॉनिक नहीं मिलता है। और इसका जो आर्म रेस्ट है वो काफ़ी ब्रॉड आपको मिलता है और लेदर की स्टिचिंग के साथ ये दिया गया है। इसके अंदर स्पेस तो आपको कुछ नहीं मिलता है, थोड़ा और बेटर मैनेजमेंट हो सकता था इसका, लेकिन चलो कोई बात नहीं। और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर भी लेदर की फिनिश आपको मिलती है, स्कॉर्पियो एन की आपको यहाँ पे बैजिंग मिलती है, अगर आपको विजिबल हो रहा हो तो, वरना उस साइड से जाके दिखा दूंगा मैं। और सोनी के स्पीकर आपको मैं बता चुका हूँ इसके अंदर मिलते हैं। और इसका ग्लो बॉक्स की बात करें तो कुछ ऐसा मिलता है, कूल्ड के साथ लाइट भी दी गई है, लेकिन साइज़ थोड़ा सा छोटा मिलता है, अगर थोड़ा और बड़ा होता तो काफ़ी अच्छा रहता। तो ये है भाई पूरे डैशबोर्ड की बात। और ऊपर की साइड देखें तो भाई इसके अंदर सनरूफ भी आ गई है अब, और जो कि भाई एक ज़बरदस्त चीज़ है। अगर आप पहाड़ों की साइड जाते हो तो एक मस्त चीज़ है भाई ये। और यहाँ पर इसके कंट्रोल्स दिए गए हैं, यहाँ से अगर वन टैप करोगे तो ऐसे सनरूफ जो है वो ओपन हो जाती है, और वन टैप पे ही इसको आप क्लोज़ भी कर सकते हो। यहाँ पर देखोगे तो आपको ग्लास होल्डर मिल जाता है, सन ग्लास होल्डर, और यहाँ पर जो है लाइट्स आपको मिल जाती हैं, एलईडीज़ मिलती हैं जो कि काफ़ी ब्राइट हैं भाई, रात के टाइम पर काफ़ी अच्छा ग्लो करेंगी। इस साइड देखोगे तो आपको मिरर मिलता है लाइट के साथ ऊपर, और इस साइड आपको कुछ भी नहीं दिया गया है। तो भाई ये है फ्रंट सीट की कहानी। और अब चलते हैं भाई पीछे की बात कर लेते हैं भाई, क्या कुछ स्पेस आपको मिलता है। एक बार सीट हम थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं और फिर चलते हैं भाई पीछे की साइड। और एक बार है ना इसकी मैं की और दिखा देता हूँ आपको की इसकी कैसी मिलती है। ऐसी कुछ आपको इसकी की मिलती है नॉर्मल सी, जो कि थार होगी आपके एक्स वी सेवन डबल होगी उसके साथ भी यही आती है, जिसमें कि तीन बटन्स आपको मिलते हैं, लॉक, अनलॉक और एक बूट के लिए। और ऐसी कुछ आपको की मिलती है। यहाँ पर महिंद्रा का अपडेटेड लोगो मिल जाता है। अब चलते हैं भाई पीछे की साइड और दिखाता हूँ मैं पीछे आपको क्या मिलता है। ये आ गए भाई हम पीछे की साइड। तो भाई ऐसा कुछ आपको स्पेस मिलता है, लेग रूम काफ़ी अच्छा मिलता है भाई, थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा इसके अंदर है। मेरी हाइट सिक्स फीट है तो आप देख सकते हो कुछ ऐसा आपको इसके अंदर स्पेस मिलता है।
ऊपर की साइड ग्रैब करने के लिए हैंडल्स मिल जाते हैं और यहाँ पर भी आपको एलईडी लाइट दी गई है वाइट कलर की। सेंटर में बात करोगे तो आपको यहाँ पर एसी के वेंट्स मिलते हैं और यहाँ पर ब्लोअर की आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं। टेम्परेचर आप यहाँ से कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप फ्लो को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर एक टाइप सी आपको आ, वो मिलता है पोर्ट, जो कि जिससे आप अपना फ़ोन वगैरह या कुछ कैमरा वगैरह चार्ज कर सकते हो। और सीट्स की बात करें तो यहाँ पर लेदराइट सीट्स मिलेंगी आपको, बीच में आपको आर्मरेस्ट मिलता है दो कप होल्डर्स के साथ। और तीन बंदे भाई इसमें आसानी से बैठ सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं होगी। लेकिन सेंटर में जो बैठेगा उसको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि एक तो हेडरेस्ट भी उसको छोटा मिलेगा और थोड़ा सा कंजस्टेड हो सकता है अगर काफ़ी ब्रॉड बंदे अगर इसके अंदर बैठेंगे, वरना एडजस्ट हो जाओगे, इसके अंदर कोई परेशानी नहीं आएगी। एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं इसके अंदर, जो कि भाई काफ़ी अच्छी सीटिंग है और कंफर्टेबल आपको इसके अंदर सीटिंग मिलती है। और पीछे की साइड जो है वो बच्चों के लिए तो ये सीट्स ठीक है, लेकिन अडल्ट्स के लिए कोई ज़्यादा अच्छा स्पेस इसके अंदर नहीं मिलेगा। और भाई मेरे जैसे सिक्स फीट वाले बंदे तो बिल्कुल भी इसके अंदर कंफर्टेबल नहीं होंगे। हाइट में जिनकी हाइट कम है तो अगर वो बैठ सकते हैं इसके अंदर, या फिर बच्चे सिर्फ और सिर्फ। तो भाई ऐसा कुछ आपको इसका ओवरऑल इंटीरियर मिलता है, जो कि भाई काफ़ी प्रीमियम आपको मिलेगा। जो कि पहले वाली जो स्कॉर्पियो है, जो क्लासिक के नाम से अभी भी बिक रही है, उससे काफ़ी अच्छा कर दिया भाई ओवरऑल इसका एक्सटीरियर और इंटीरियर। आम तो भाई वेरी वेरी इम्प्रेस्ड। अब कर लेते हैं भाई स्कॉर्पियो एन के इंजन की बात, डीजल इंजन की बात। और यहाँ से उसको हुड को ओपन करते हैं और आपको मैं इसका इंजन भी दिखाता हूँ। और भाई इसका हुड काफ़ी भारी है भाई, काफ़ी अच्छा वेट आपको इसके अंदर मिलता है हुड के अंदर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इंसुलेशन के लिए इसमें दे रखा है पैडिंग। और इसका इंजन बे कुछ ऐसा आपको नज़र आता है। इसके पावर फिगर्स की अगर हम बात करें तो 172 PS की पावर ये जनरेट करती है और 370 एनएम का टॉर्क, जो कि भाई काफ़ी अच्छा है। अगर आप इसको हाईवे पर ड्राइव करते हो, ऑफ रोडिंग में ड्राइव करते हो, तो कहीं भी आपको किसी भी तरीके की परेशानी नहीं आएगी। और काफ़ी रिफाइंड इंजन है भाई, जो पहले आया करता था स्कॉर्पियो में उससे काफ़ी अच्छा रिफाइंड कर दिया गया है। और एनवीएच जो लेवल हैं, जो वाइब्रेशंस हैं, या फिर कैबिन के अंदर हम बात करते हैं इंजन नॉइज़ की, तो वो भी काफ़ी रिड्यूस कर दी गई है इसके अंदर। और काफ़ी ओवरऑल एक अच्छा पैकेज Mahindra Scorpio N निकल के आता है। और अगर आप बात करते हो इलेवन लैख से लेकर ट्वेंटी लैक्स के बीच के अंदर, तो भाई काफ़ी डोमिनेंट ये गाड़ी जो है रहने वाली है। जो क्लासिक इसका वेरिएंट था वो भी कंटिन्यू रहेगा, क्योंकि भाई उसकी फ़ैन फॉलोइंग तो कुछ अलग ही है। और लेकिन इसके अंदर जिसको एक प्रीमियमनेस भी चाहिए, साथ के साथ स्कॉर्पियो का रुतबा भी चाहिए भाई, नाम भी चाहिए, तो वो इसके लिए ज़रूर जाएगा भाई। और ये जो पर्टिकुलर है ये है जेड एट लग्जरी। और इसकी अगर प्राइसिंग की बात करें तो भाई 22 लाख और 80,000 की इसकी ऑन रोड कीमत आपको पड़ती है जींद हरियाणा के अंदर। अगर इन केस आपको ये कार या फिर महिंद्रा का कोई भी प्रोडक्ट बुक करना है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं Lekhraj auto palaza को, LR Mahindra को। उनकी जो डिटेल्स हम डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हो। सो भाई आप कमेंट करके बताना आपको ये गाड़ी कैसी लगी। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप subscribe कर लें। सो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.